आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में हमें एक uniform piece of metal sheet दे रखा है, जिसको हमने काट के फॉलोइंग फिगर बनाया है, जो कि नीचे दिया हुआ है। तो हमें बताना है कि इस फिगर का सेंटर ऑफ़ मास कहाँ पे होगा। तो हमने इसको काट के ऐसा फिगर बनाया हुआ है, ठीक है। अब हमें बताना है कि इसका सेंटर ऑफ़ मास कहाँ पर होगा, ठीक है। तो सेंटर ऑफ़ मास निकालने के लिए थोड़ा इसको हम सिंप्लीफाइड फिगर में कन्वर्ट कर लेते हैं। मैं इसको एक एक रेक्टेंगल बना देता हूँ। ये एक मेरा रेक्टेंगल होगा, जिसका सेंटर ऑफ़ मास जो है यहाँ पर होगा, जो कि है fifteen fifteen comma fifteen comma twenty five. इसका सेंटर ऑफ़ मास हो गया फिफ्टीन कॉमा ट्वेंटी फाइव पे, ठीक है। फिर एक इधर से मैं फिगर बना लेता हूँ, ठीक है। ये जो हमारा इसका सेंटर ऑफ़ मास क्या होगा, इसका सेंटर ऑफ़ मास हो जाएगा ये ये हमारा ज़ीरो कॉमा ज़ीरो है, ठीक है, ज़ीरो कॉमा ज़ीरो। तो इसका सेंटर ऑफ़ मास यहाँ पे हो जाएगा ट्वेंटी कॉमा फाइव पे, ये हो जाएगा हमारा ट्वेंटी कॉमा फाइव पे, ठीक है। और ये जो हमारा है इसका सेंटर ऑफ़ मास कहाँ पे हो जाएगा, इसका जो हो जाएगा यहाँ पर होगा, यहाँ पे सेंटर ऑफ़ मास होगा जो कि इक्वल्स टू है फाइव कॉमा इसका मिडिल पार्ट फाइव और इसका मिडिल पार्ट थर्टी का फिफ्टीन, फाइव कॉमा फिफ्टीन पे, ठीक है। ये हमारा सेंटर ऑफ़ मास हो गया, ये एम वन हो गया मेरा, ये मेरा एम वन हो गया, ये मेरा एम टू हो गया, ये मेरा एम थ्री हो गया, ठीक है। अब सबके जो मासेस हैं वो इसके एरिया के प्रोपोर्शनल होंगे, ठीक है। तो हम इसका सेंटर ऑफ़ मास लिख देते हैं। सेंटर ऑफ़ मास हमारा होता है एक्स सी एम, अगर एक्स का सेंटर ऑफ़ मास निकालें वो इक्वल हो जाएगा M one into X one का summation upon summation M one, ठीक है। अब हम सबका मास डेंसिटी जो है, एरिया मास डेंसिटी हम सिग्मा एज्यूम कर लेते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, पहले वाले का मास क्या होगा, एम वन का मास क्या होगा हमारा, ये है हमारा टेन है, ठीक है, टेन, और ये हमारा टेन से ट्वेंटी तक गया है, यानी ये भी टेन है, यानी कि hundred, hundred sigma into centre of mass, centre of mass कहाँ पे है, फिफ्टींथ पे, plus M two, M two हमारा ये रहा, एम टू का क्या हो जाएगा, ये टेन है और ये हमारा थर्टी है, ten into thirty three hundred, three hundred sigma, three hundred sigma, और सेंटर ऑफ मास का लोकेशन क्या है, फाइव है, एम टू का फाइव है, यहाँ फाइव हो गया, plus M three, M three का क्या है, एम थ्री का ये हमारा डिस्टेंस जो है ट्वेंटी है, टेन से थर्टी तक ट्वेंटी है और ये हमारा टेन है, तो twenty into ten two hundred, two hundred sigma into centre of mass का लोकेशन जो है एक्स एक्सिस का अगर हम देख रहे हैं तो ट्वेंटी है, अपॉन समेसन, समेसन क्या हो जाएगा, hundred plus three hundred plus two hundred bracket के बाहर सिग्मा, ठीक है, ये हो जाएगा हमारा, ठीक है। तो पहले वाले का सेंटर ऑफ मास फिफ्टीन पे था, दूसरे का फाइव पे, तीसरे का ट्वेंटी पे, ठीक है। अब इसको हम सिंप्लीफाई कर लेते हैं, सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, पहले तो सब जगह से हम हंड्रेड कैंसिल कर देते हैं, दो ज़ीरो हर जगह से डिवाइड कर देते हैं तो नीचे हो जाएगा सिक्स हंड्रेड सिग्मा, नीचे हो जाएगा सिक्स हंड्रेड सिग्मा, दो ज़ीरो कैंसिल कर दिया, ऊपर कैंसिल करेंगे तो ये क्या हो जाएगा पंद्रह सिग्मा, पंद्रह सिग्मा, ये हो जाएगा three into five plus three into five sigma, ठीक है, प्लस यहाँ पे हो जाएगा दो ज़ीरो कैंसिल कर दिया, two into twenty, two into twenty sigma, ठीक है, सिग्मा आप कैंसिल कर देते हैं हर जगह से, sigma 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 cancel कर दिया तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा फिफ्टीन प्लस फिफ्टीन प्लस ये हो जाएगा forty plus forty upon six, तो ये हो जाएगा thirty plus forty seventy by six equals to कितना हो जाएगा, इक्वल्स टू हो जाएगा हमारा आ, ये हो जाएगा वन टेन हो गया, टेन में तो वन फोर्टी फोर्टी हो गया तो one one eleven sixty six four whole four whole by six, ये हमारा हो जाएगा X X C M centre of mass of X. अब वाई का भी सिमिलरली निकाल देते हैं, एक्स का हमने निकाल लिया, अब सिमिलरली वाई का निकाल देते हैं, वाई का निकाल देते हैं। वाई का निकालने के लिए फिर सेम एक्सप्रेशन रहेगा, बस हमारा कोऑर्डिनेट चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो मैं इस साइड वाई का निकाल देता हूँ, वाई का निकाल देता हूँ, वो पहले वाले का क्या हो जाएगा, जो होगा एरिया जो हमारे पहले वाले का है हंड्रेड सिग्मा, जो कि हमने पहले निकाला था hundred sigma into Y coordinate, Y coordinate हमारा क्या है ट्वेंटी फाइव, ठीक है, प्लस दूसरे वाले का एरिया हमारा कितना था three hundred sigma, three hundred sigma into Y coordinate कितना था, वाई कोऑर्डिनेट इसका फिफ्टीन है, इंटू फिफ्टीन हो जाएगा, प्लस थर्ड वाले का लिख देते हैं, थर्ड वाले का हमारा टू हंड्रेड था, प्लस थर्ड वाले का हमारा था two hundred sigma, two hundred sigma into इसका वाई कोऑर्डिनेट है फाइव, ठीक है, ये हमारा हो गया अपॉन समेशन मास जो कि है सिक्स हंड्रेड सिग्मा, ये हो गया हमारा, ये हमारा हो जाएगा Y C M, Y C M, Y का सेंटर ऑफ मास, ठीक है, का लोकेशन, ठीक है। इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं तो सिग्मा हर जगह से कैंसिल कर देते हैं और दो ज़ीरो भी हटा देते हैं, तो दो ज़ीरो और सिग्मा हटा देंगे तो ये ऊपर वाला बचेगा twenty five plus second equation में हमारे ये दो ज़ीरो कैंसिल हो गया, फिफ्टीन इंटू थ्री, सिग्मा भी कैंसिल हो गया, fifteen into three forty five plus इसमें ये दो ज़ीरो कैंसिल हो गया, सिग्मा क्या हो गया two into ten, two into five वो हो जाएगा टेन प्लस टेन अपॉन नीचे से हमने ये दो ज़ीरो और सिग्मा हटा दिया तो नीचे हो गया डिनोमिनेटर में सी सिक्स, ये हो गया हमारा वाई सी एम। इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई कर लेते हैं तो twenty five plus forty five ये हो जाएगा fifty seventy eighty equals to हो गया एट्टी बाई सिक्स, ये हमारा हो गया वाई सी एम जो कि इक्वल्स टू हो जाएगा, इक्वल्स टू हो जाएगा जो हमारे सिक्स वन जो सिक्स, टू ज़ीरो सिक्स थ्री ज़ा एटीन, two whole by six, ये हमारा हो जाएगा वाई सी एम, ये हमारा वाई सी एम हो जाएगा। तो सेंटर ऑफ मास का लोकेशन हमारा क्या हो गया, सेंटर ऑफ मास हो जाएगा आर सी एम बराबर, ये हो जाएगा हमारा इलेवन, ये इसको कैंसिल करेंगे तो ये टू बाई थ्री हो जाएगा, eleven whole two by three comma ये हो जाएगा thirteen whole thirteen whole one by three, one by three हमारा सेंटर ऑफ मास का लोकेशन आ जाएगा।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।